दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं Education के टॉपिक के ऊपर। जी हाँ, education is very very important और जो भी स्कूल, कॉलेज या फिर आगे की जो पढ़ाई है वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बट ये बात आप भी समझते हैं और यह हकीकत है कि आज के बदले हुए समय में सिर्फ और सिर्फ स्कूल या कॉलेज की पढ़ाई काफ़ी नहीं है, क्योंकि सिर्फ स्कूल और कॉलेज की पढ़ाई से और एक एवरेज डिग्री से सिर्फ आपको एक एवरेज या उससे कम की ही नौकरी मिल पाती है और वो नौकरी फाइनेंशियली ग्रो करने के लिए उतनी काफ़ी नहीं होती है। और ऐसे में अगर आप फाइनेंशियली ग्रो करना चाहते हैं तो आपको एक और Education की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस ज़रूरी है और वो है financial education, यानी कि आर्थिक शिक्षा। तो अगर यहाँ पे बात करें Education के बारे में तो मेनली Education 3 टाइप्स के है, जिसके बारे में मिस्टर robert kiyosaki ने अपने बुक unfair advantage में बताया हुआ है कि Education बेसिकली 3 टाइप के हो सकते हैं। पहला है Academic education, दूसरा है Professional education और तीसरा है financial education. और बात करें Academic education के बारे में तो Academic education का मतलब है कि जब हम पढ़ना लिखना सीखते हैं, जब हम मैथमेटिक्स के जो प्रॉब्लम्स है बेसिक्स उसे सॉल्व करते हैं और हम पढ़ सकते हैं, बोल सकते हैं, कोई लैंग्वेज सीख सकते हैं, तो इसे कहते हैं Academic education. अब इसके बाद दूसरी चीज आती है Professional education, जहाँ पे हम इस तरह के प्रोफेशन के बारे में सीखते हैं जिस प्रोफेशन से हम लोगों को सर्विस दे सके और वहाँ पे हम पैसे भी अर्न कर सके। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम doctor, engineer, lawyer, chartered accountant, ये जो प्रोफेशन है, अगर हम इस तरह के प्रोफेशनल पढ़ाई करते हैं तो यहाँ पे हम सर्विसेज देकर यहाँ पे पैसे अर्न कर सकते हैं। तो ये हो गया Professional education कि जब आप कोई ऐसा एक प्रोफेशन चुनते हैं जिसके बारे में आप सीखते हैं, पढ़ते हैं और बाद में वो यूज करके आप यहाँ पे पैसे अर्न कर पाते हैं। तो अब एकेडमिक और प्रोफेशनल ये दो Education तो हमेशा से इंपॉर्टेंट रहा है, बट आज की डेट में सिर्फ ये दोनों काफी नहीं है आपको फाइनेंशियली ग्रो करने के लिए। इसके बाद तीसरी चीज आती है वो है financial education, यानी कि आपको ये समझना है कि पैसा कैसे काम करता है, कैसे पैसे से आप अपने लिए काम करा सकते हैं, कैसे जो कर्ज का सिस्टम है वो काम करता है, कैसे टैक्स काम करता है, कैसे पूरा financial system है और इसका यूज करके कैसे आप अपने लिए wealth क्रिएट कर सकते हैं, कंपाउंडिंग क्या होती है और इस तरह की बहुत सारी जो कॉन्सेप्ट है वो आपको समझने पड़ते हैं और फाइनेंशियली ग्रो करने के लिए। अब यहाँ पे सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि Financial Education हमारे स्कूल सिस्टम में है ही नहीं, तो इसके बारे में बात ही नहीं की जाती है और हमें रियल वर्ल्ड में सिर्फ एकेडमिक और Professional education के सहारे ही भेज दिया जाता है। और बाद में वहां पे अक्सर देखा यह जाता है कि हम पढ़ने लिखने के बाद से, नौकरी शुरू करने के बाद से, पैसे कमाने के बाद से फाइनेंशियली आगे बढ़ने के बजाय कर्ज के जाल में फंस जाते हैं, ईएमआई ट्रैप्स में फंस जाते हैं, क्रेडिट कार्ड या फिर पर्सनल लोन, इस तरह की चीज़ों में फंस जाते हैं और फाइनेंशियली ग्रो करने यानी कि आगे बढ़ने के बजाय हम वहाँ पे काफ़ी पीछे हो जाते हैं और अक्सर ज़्यादातर लोग डेट ट्रैप में फंस जाते हैं। तो ऐसा क्यों होता है, इसके पीछे सबसे बड़ा रीजन क्या है, तो वो है Financial education की कमी, क्योंकि हम नहीं जानते हैं, हम स्कूल सिस्टम में हमें बताया ही नहीं गया है कि रियल वर्ल्ड में हमें पैसों को लेकर किन किन बातों का ध्यान रखना है, कैसे पैसे को मैनेज करना है, कैसे कंपाउंडिंग काम करती है, कैसे जो डेट है या इंटरेस्ट रेट है वो काम करता है, कैसे बैंकिंग सिस्टम काम करती है, कैसे टैक्स काम करते हैं, कैसे यहाँ पे सेल्स एंड मार्केटिंग काम करता है, कैसे हमें लुभाया जाता है कि हम हर चीज़ खरीदें, हर चीज़ बाई करें, और बाई करने के चक्कर में अक्सर हम जब पैसे कम पड़ते हैं तो हमें यहाँ पे ईजी ई एम आई का ऑप्शन मिलता है और ईजी ई एम आई के बारे में भी हम ठीक ढंग से नहीं समझते समझते हैं कि ई एम आई क्या चीज़ होती है, ये कैसे काम करती है। तो यहाँ पे इस तरह की बहुत सारी financial education से रिलेटेड जो टॉपिक्स है उसको नहीं समझने के कारण से अक्सर हम ट्रैप आउट हो जाते हैं। तो यहाँ पे इस वीडियो में आपसे ये बताना चाहता हूँ कि आज के समय में सिर्फ एकेडमिक और Professional Education काफ़ी नहीं है, आपको लाइफ में ग्रो करने के लिए खासतौर से फाइनेंशियली आपको यहाँ पे Financial Education की जरूरत है। तो I hope कि आप जरूर Financial Education की जो इंपॉर्टेंस है इसे जरूर समझ पा रहे होंगे और अपने आप को फाइनेंशियल एजुकेट करेंगे ताकि आप लाइफ में फाइनेंशियली ग्रो कर सकें। तो दोस्तों आप इस बारे में क्या सोचते हैं और कैसे आप अपने आप को फाइनेंशियली एजुकेट करेंगे, इसके बारे में जो भी आपके विचार है आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। और ये टॉपिक, ये वीडियो आपको पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। अंत में इस वीडियो को पूरा देखने के लिए और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।